नमस्कार, आप देख रहे हैं nation News. मैं हूं आपके साथ मनु पांडे। इस वक्त bihar vidhan sabha chunav के इस माहौल में सभी नेताओं का एक दूसरे पर छींटाकशी का दौर जारी है। आज चुनावी दौरे के लिए रवाना होने से पहले tejashwi yadav ने भी NITISH कुमार पर जोरदार हमला बोला है। tejashwi yadav ने NITISH कुमार पर तंज कसते हुए कहा है कि अपनी हार का अंदाजा होने की वजह से NITISH कुमार बुरी तरह बौखलाए हुए हैं और इस बात को लेकर वो अपनी भड़ास सीधे जनता पर निकाल रहे हैं। tejashwi yadav ने आगे कहा कि NITISH कुमार पूरी तरह थक चुके हैं और इसी वजह से वो जनसभा में लोगों पर अपनी भड़ास निकाल रहे हैं और अपना गुस्सा जाहिर कर रहे हैं। tejashwi yadav ने आगे कहा कि NITISH कुमार की जनसभा में जिस तरह लोग हंगामे कर रहे हैं और विरोध कर रहे हैं, उस बात को लेकर साफ जाहिर होता है कि जनता NITISH कुमार को इस बार बाहर करने का मन बना चुकी है। tejashwi yadav ने कहा है कि बिहार में कोरोना की स्थिति चिंताजनक है और इसीलिए उनकी पार्टी ने आयोग के सामने यह प्रस्ताव रखा था कि फिलहाल चुनाव नहीं कराया जाए। बावजूद उसके चुनाव आयोग ने बिहार में चुनाव कराने का फैसला लिया तो हम सभी ने इसका स्वागत किया। तेजस्वी ने कहा कि अब अगर चुनाव के दौरान उनकी जनसभा में भीड़ आ रही है तो उसे कैसे रोक सकते हैं। तेजस्वी ने आगे कहा कि उन्होंने पहले ही कहा था कि चुनाव में शामिल होने वाले मतदान कर्मियों का भी स्वास्थ्य बीमा करवाया जाना चाहिए और खासतौर पर सावधानियां बरतने की जरूरत है। तो अब ये देखना दिलचस्प होगा कि NITISH कुमार तेजस्वी के इस बयान के बाद क्या प्रतिक्रिया देते हैं। फिलहाल इतना ही। ऐसी खबरों के लिए बने रहिए nation News के साथ। नमस्कार।